gopalganj कोर्ट ने अभी तक की सबसे अनोखी सजा एक अपराधी को सुनाई है, जहां छेड़खानी सहित कई अपराध कर बैठा एक युवक अब स्कूल में पढ़ाएगा। गोपालगंज कोर्ट के इस अनोखे फैसले के बाद अब लोगों में ये जानने की होड़ मची है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, क्यों ज्यादातर मामले में या तो अपराधी जेल की सजा काट रहा होता है या फिर कहीं मौत की सजा उसे मिलती है। फिर आखिर इस युवक को ऐसी सजा क्यों दी गई है जहां उसे तीन महीने तक एक स्कूल में पढ़ाना है और साथ ही उस अपराधी के हरकतों पे नजर कोई पुलिस अधिकारी नहीं बल्कि उस स्कूल का प्रिंसिपल रखेगा। तो ऐसा क्या अपराध किया था इस लड़के ने और इस सजा के पीछे की वजह क्या है वो हम आपको बताएंगे। उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। खबर गोपालगंज कोर्ट से आ रही है, एक अनोखी सजा की है जहां एक युवक को स्कूल में तीन महीने तक पढ़ाने की सजा दी गई है। वैसे तो भारत के संविधान में युवकों द्वारा किए गए अपराधों के अनुसार उन पर दर्ज मामलों के अनुसार अलग-अलग दंड देने की व्यवस्था बनाई गई है, जिसमें खासकर अगर हम बात नाबालिग अपराधियों की करें तो उन्हें सुधारने का मौका दिया जाता है और उन्हें इस तरह के दंड दिए जाते हैं जिससे उनमें सुधार हो सके, बालिग होने के बाद वो फिर से वो अपराध के रास्ते में ना जा सके। ऐसे में पहले भी कई बार ऐसे कम उम्र के अपराधियों को कोर्ट से सजा दी गई है, जिसे सुन लोग हैरान भी रहते हैं। लेकिन आज जो हम आपको गोपालगंज कोर्ट की सजा और अपराधी के द्वारा किए गए उस अपराध के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसे जान लोग हैरान हैं और आप भी हो सकता है हैरान हो जाएं। बता दें कि गोपालगंज कोर्ट में एक मामले की सुनवाई करते वक्त न्यायालय के प्रधान मजिस्ट्रेट राकेश मणि तिवारी और न्यायालय के सदस्य ममता श्रीवास्तव ने इंटरमीडिएट के एक छात्र को उसके काबिलियत को देखते हुए उसको स्कूल में पढ़ाने की सजा सुनाई है, जहां उसे तीन महीने तक अपने गांव के पास के मिडिल स्कूल में जाकर वहां के बच्चों को पढ़ाना है, जहां उसकी हरकतों पे नजर उस स्कूल के प्रिंसिपल रखेंगे। और साथ ही युवक द्वारा तीन महीने तक स्कूल में जैसा कि कोर्ट ने कहा है वैसा किया गया या फिर नहीं, इसकी रिपोर्ट भी स्कूल के प्रिंसिपल को तीन महीने बाद कोर्ट में जाकर देनी होगी। यानी कि आप इसको ऐसे समझिए कि इस युवक को इसके अपराध के लिए जेल में नहीं बल्कि एक स्कूल में भेजा जा रहा है, जहां उस पे थाने में जिस तरीके से पुलिस प्रशासन अपराधियों पे कड़ी नजर रखती है, उसी तरीके से स्कूल में पढ़ाने वक्त तीन महीने तक उस पर स्कूल के प्रिंसिपल नजर रखेंगे। अब हम आपको बताते हैं कि इस युवक को ये सजा दी क्यों जा रही है, कौन से अपराध की सजा इस युवक को दी जा रही है। तो बता दें कि इंटरमीडिएट में पढ़ने वाला ये छात्र के ऊपर छेड़खानी, मारपीट और डायन एक्ट के तहत मामले दर्ज हैं। लेकिन जांच में ये भी बात सामने आई है कि इस युवक ने इसके पहले कोई भी अपराध नहीं किया है। और साथ ही जब कोर्ट में पेशी के दौरान उससे जो भी सवाल किए जाते हैं उसका जवाब उसने सही ढंग के साथ-साथ स्पष्ट तरीके से दिया। इतना ही नहीं बल्कि जब वो जब उस युवक से प्रधान मजिस्ट्रेट ने कोई सवाल किया तो उसने बड़े होकर वैज्ञानिक बनने की चाह बताई, जिसके बाद कोर्ट में बैठे न्यायालय सदस्यों ने उसके इस अपराध के पहले किसी अपराध के ना होने और उसकी काबिलियत को देखते हुए उसे बड़ा मौका दिया है सुधरने का और गांव के पास के एक मिडिल स्कूल में तीन महीने तक पढ़ाने की सजा सुनाई है। जिसके बाद गोपालगंज कोर्ट से आए इस फैसले के बाद चारों ओर सिर्फ इसी फैसले की चर्चा हो रही है। तो ऐसे में हमने भी सोचा कि क्यों ना जो लोग इस खबर से बेखबर हैं उन्हें इस फैसले के बारे में बताया जाए और जेल में अपराधियों को बंद किया जाता है तो कभी मौत की सजा सुनाई जाती है, इससे हटकर भी कई सजा अपराधियों के लिए बनाई गई है, ये बताया जाए। तो ऐसे में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहे जनता जंक्शन और साथ ही आप हमें हमारे साथ YouTube और Facebook के साथ साथ Instagram और लिंक्डइन पे भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।